Now this is the program two of your book. Write a number to print the first five multiple of five. Five के स्टार्टिंग के मल्टीपल हमको प्रिंट करने हैं। जैसे क्या आना चाहिए? Five, ten, fifteen, twenty, twenty five. ये फाइव के स्टार्टिंग के मल्टीपल हैं, हैं कि नहीं? तो हमको इसी को प्रिंट करना है। तो आप कैसे प्रिंट करेंगे? सबसे पहले क्या प्रिंट होना चाहिए? फाइव प्रिंट होना चाहिए। तो लेट्स टेक, सबसे पहले हमने क्या लिया, एक वेरिएबल ले लिया एन नाम का, जिसमें वैल्यू असाइन की वन। नाउ चेक करेंगे one is less than equal to five. अब ये देखो लेस देन इक्वल टू मतलब ये कहाँ से चलेगा? मैं बताई थी कि पाइथन में जो भी कोडिंग होती है वो ज़ीरो से स्टार्ट होती है, जो भी लूप होता है सॉरी वो ज़ीरो से स्टार्ट होता है। जैसे तीन बार प्रिंट करना है तो मैं क्या लिखूँगी, ज़ीरो वन टू, मतलब लिखती नहीं है वो ऑटोमेटिकली अंदर से स्टोर होते हैं। ज़ीरो वन टू इतने बार रन होगा, तीन बार प्रिंट करोगे तो। अगर आप लिखोगे जैसे one is less than four, इतने बार में रन होना चाहिए, या लेस देन फोर टाइम, तो कितने बार होगा वो? तीन ही बार होगा, एक बार ज़ीरो, मतलब ज़ीरो से स्टार्ट होगा, zero one two three four ऐसा, ठीक। और अगर आपको क्या करना है, यहाँ पे लेस देन इक्वल टू कर दिए तो ये कितने बार जाएगा, ये जाएगा आपका क्या, पहले ज़ीरो फिर वन फिर टू फिर थ्री फिर फोर, और इक्वल टू लिखे हो ना तो इसलिए फोर तक जाएगा। अगर आप इक्वल टू नहीं लिखोगे तो सिर्फ थ्री तक जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे हमने वैल्यू को एनालाइज कर, इनिशियलाइज कर दिया वन से, तो वन टू थ्री फोर और उसके बाद इक्वल टू है इसलिए फाइव तक क्या होगा, ये एग्जीक्यूट होगा, मतलब पाँच बार लूप जो है एग्जीक्यूट होगा। कितने बार? पाँच बार, ठीक। तो सबसे पहले हम लोग लूप को कितने बार एग्जीक्यूट करेंगे वो स्पेसिफाई कर दिए। वन से होके स्टार्ट होके पाँच तक जाना चाहिए लूप, ठीक। प्रिंट क्या करना है, पहले वन की वैल्यू, मतलब पहले एन इंटू फाइव जो भी वैल्यू आएगी उसको फाइव से मल्टीप्लाई करते जाना है। क्यों? क्योंकि हमको फाइव का मल्टीपल प्रिंट करना है। अगर टू का मल्टीपल बोलेगा तो एन इंटू टू करेंगे, पाँच बार प्रिंट करना है तो फाइव करेंगे, टेन बार प्रिंट करना होगा तो टेन करेंगे, थ्री बार प्रिंट करना है तो थ्री करेंगे। और किसका मल्टीपल प्रिंट करना है, फाइव का मल्टीपल, तो यहाँ पे फाइव करेंगे। अगर मैं बोलूँ थ्री का मल्टीपल प्रिंट करना है तो थ्री लिखेंगे, ओके ना। तो देखो एन इक्वल टू वन से स्टार्ट होगा, तो यहाँ पे ध्यान से देखेंगे, चलो फिर से देखते हैं। सबसे पहले क्या है, एन की वैल्यू वन, वाइल लूप में गया, one is less than equal to five, तो सबसे पहले क्या है, लेस देन फाइव है, यस, कंडीशन क्या हो गया, ट्रू हो गया, है कि नहीं भाई। प्रिंट क्या करना है, एन इंटू फाइव, एन की वैल्यू कितनी है वन, तो वन इंटू फाइव मतलब कितना आएगा, फाइव, प्रिंट हो गया। वापस नीचे गया, एन की वैल्यू को क्या करना है, इंक्रीज करना है, तो एन की वैल्यू क्या है अभी वन, तो वन प्लस वन, अब एन की वैल्यू कितनी हो गई टू।
मेरे साथ बोलते जाएँगे और देखते जाएँगे। अब एन की वैल्यू टू हो गई, वापस चेक करो। Two is less than five, yes, condition क्या हो गया? ट्रू। अब क्या प्रिंट करना है? एन इंटू फाइव, एन की वैल्यू भी कितनी है? टू। टू इंटू फाइव मतलब कितना आएगा? टेन। तो क्या प्रिंट हुआ इस बार? टेन। अब वापस से नीचे आएँगे, एन की वैल्यू कितनी हो गई? अब एन की वैल्यू कितनी हो गई? इंक्रीमेंट होके टू प्लस वन मतलब कितनी हो गई? थ्री। अब वापस से चेक करेंगे, क्या three is less than equal to five है कि नहीं है? लेस देन फाइव है, यस। कंडीशन क्या हो गया? ट्रू हो गया। अब जब कंडीशन ट्रू हुआ तो क्या लिखा है? एन इंटू फाइव, ये तो एग्जीक्यूट होगा। एन की वैल्यू भी कितनी है? थ्री। थ्री इंटू फाइव मतलब कितना प्रिंट होगा इस बार? फिफ्टीन। फिर वापस नीचे गए, एन की वैल्यू कितनी हो गई? थ्री प्लस वन, फोर हो गया। कितने बार होगा पता है ना? Four is less than five, true. जब तक ये कंडीशन ट्रू होगा तब तक चलेगा। उसके बाद है फोर इंटू फाइव, कितना प्रिंट होगा? ट्वेंटी। अब एन की वैल्यू कितनी हो गई? फाइव, क्योंकि फोर प्लस वन। अब वापस गया, n is equal to less than five, no, पर यहाँ पे एक और कंडीशन है, n is equal to five, yes, क्योंकि five is equal to five. Condition क्या हो गया? ट्रू। एन की वैल्यू कितनी है? फाइव है, तो फाइव इंटू फाइव प्रिंट होना है, मतलब कितना प्रिंट होगा? ट्वेंटी फाइव। अब वापस नीचे आएँगे, एन की वैल्यू क्या हो गई? Five plus one that is six. वापस जाएँगे, six is less than equal to five, six is less than equal to five. सबसे पहला six is less than five, no. Six is equal to five, no. Condition क्या हो गया? दोनों में फॉल्स हो गया। तो ये प्रिंट होगा क्या? नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि कंडीशन क्या हो गया है? फॉल्स हो गया है। यहाँ पे एन की वैल्यू क्या हो गई है? सिक्स हो गई है। तो कंडीशन फॉल्स हो गया, तो ये प्रिंट नहीं होगा, ये भी प्रिंट नहीं होगा और हमारा एंड हो जाएगा क्या? लूप। और हमको आउटपुट में क्या मिलेगा? Five, ten, fifteen, twenty, twenty five. यही हमारा क्या होना चाहिए था? आउटपुट होना चाहिए था, क्योंकि फाइव मल्टीपल तो ये है ना, एक दो तीन चार पाँच। ठीक, अगर मैं बोलूँ फाइव का टेबल बनाओ तो यहाँ पे क्या कर देंगे? टेन कर देंगे, और ये वन टू थ्री करके दस बार फिर क्या हो जाएगा, ये चलते जाएगा। अगर बोलेगा टू का टेबल बनाओ तो एन इंटू टू करना है, क्योंकि टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स। कितने बार बनाना है टेबल? मतलब जनरली टेन तक रेफर करते हैं, तो यहाँ पे क्या करेंगे? टेन करेंगे।
समझ आ रही है बात? इस टाइप से हम क्या करते हैं, किसी भी का मतलब टेबल बना सकते हैं, किसी का मल्टीपल भी निकाल सकते हैं, है कि नहीं? किसी का स्क्वायर भी निकाल सकते हो आप। स्क्वायर कैसे निकालोगे? जो एन की वैल्यू है उसी को क्या करते जाना, इंक्रीज करते जाना। जैसे यहाँ पे ध्यान से देखना, एन इक्वल टू वन रखी हूँ तो क्या लिखूँगी, जैसे मान लो कि फाइव तक का स्क्वायर प्रिंट करना है, फाइव तक का स्क्वायर, जैसे वन का स्क्वायर वन, टू का फोर, थ्री का नाइन, फोर का सिक्सटीन, ऐसे आता है, जानते हो ना। तो क्या लिखेंगे, N is equal to five तक, ठीक। यहाँ पे क्या लिखेंगे, प्रिंट एन इंटू एन, जो भी एन की वैल्यू रहेगी उसी को दो बार मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि स्क्वायर का मतलब क्या होता है बेटा, दो टाइम मल्टीप्लिकेशन होता है कि नहीं, तो उसको दो टाइम मल्टीप्लाई करो और एन की वैल्यू को क्या करेंगे, हर बार इंक्रीज करेंगे, ठीक है। चलो देखो, सबसे पहले एन की value one, condition one is less than five, true है, यहाँ आ गया तो पहले एन की वैल्यू क्या है, वन इंटू वन कितना आएगा, वन। अब एन की वैल्यू क्या हो गई, वन प्लस वन मतलब कितनी हो गई, टू। वापस गया, two is less than five, yes, print करो, एन की वैल्यू कितनी है, टू, इसकी वैल्यू कितनी है, टू, तो टू इंटू टू मतलब कितना हो जाएगा, फोर। फिर एन की वैल्यू बढ़ा, एन की वैल्यू कितनी हो गई, थ्री, वापस कंडीशन ट्रू हो गया क्योंकि थ्री फाइव से छोटा है। अब एन इंटू एन मतलब थ्री इंटू थ्री कितना हो जाएगा, नाइन। फिर एन की वैल्यू कितनी हो गई, फोर, वापस से चेक किए सब सही, सिक्सटीन। फिर वापस गया, एन की वैल्यू कितनी हो गई, फाइव, कितना हो गया, ट्वेंटी फाइव। अब एन की वैल्यू कितनी हो गई, सिक्स। अब ऊपर जाओ, six is less than five, no, six is equal to five, no, तो ये प्रिंट होगा क्या, नहीं, ये प्रिंट होगा क्या, नहीं, तो हमको पाँच तो मिल गया, one two three four five, यही पाँच हमको स्क्वायर चाहिए था। और अगर क्यूब निकालना है तो क्या करेंगे, तीन बार मल्टीप्लाई कर देंगे। समझ आ रहा है, बहुत सिंपल है, ठीक। और इस कंडीशन को आप ऐसा भी कर सकते हो, एन इज़ ग्रेटर देन कर को यहाँ पे टेन से हमको यहाँ पे वन तक लाना है तो ऐसा भी कर सकते हो, बस इसको कम कर देना है, ठीक है, जैसा आपको ठीक लगे। जो भी मैं चीज़ें बता रही हूँ उसको कॉपी में नोट डाउन करके रखो तो ज़्यादा बेटर है। जैसे मैं पेपर में दे दी, write program to print the square of three consecutive numbers using while loop, तो आपको ऐसी कोडिंग बनाना पड़ेगा, है नहीं, स्क्वायर निकालना है या क्यूब निकालना है तो। चलो वो अलग बात है, एक और वीडियो देखते हैं, मतलब एक और प्रोग्राम देखते हैं।